अस्सलाम वालेकुम, welcome to Ruksar's kitchen. तो आज हम बनाएंगे dahi tadka, जो हम हैदराबादी Bagara dahi भी कहते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसके लिए 300 ग्राम दही लिया है। अब हम इसमें डालेंगे नमक स्वाद अनुसार, तो ये एक टीस्पून नमक है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे क्वार्टर टीस्पून भुना हुआ ज़ीरे का पाउडर। तो दही यहाँ पर मैंने गाढ़ा ही रखा है, अगर आप चाहें तो थोड़ा सा पानी ऐड करके पतला कर सकते हैं। अब इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये मिक्स हो चुका है। अब हम लगाएंगे इसका तड़का। तो तड़का या बघार के लिए यहाँ पर मैंने एक पैन को गरम कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे तीन टेबलस्पून तेल और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। और जब तेल गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे आधा टीस्पून ज़ीरा और ज़ीरे को भी हल्का सा कलर होने तक यानी चेंज होने तक हम पका लेंगे। तो आप देख सकते हैं हल्का ये ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे आठ से दस कड़ी पत्ता और चार सूखी मिर्च। अब इनको भी हम हल्का ब्राउन होने तक फ्राई होने देंगे। तो ये सारी चीज़ें हल्के ब्राउन हो चुके हैं। अब हम गैस के फ्लेम को बंद करेंगे और हल्का ठंडा होने के बाद हम इसमें डालेंगे पाव टीस्पून हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून मिर्ची पाउडर। उसके बाद इमीडिएटली हम ये बघार को दही के ऊपर डाल देंगे, वरना मिर्ची पाउडर जलकर काला हो जाएगा। तो दही के ऊपर ये बघार डालने के बाद इसमें हम डालेंगे हरा धनिया। तो लीजिए, बिल्कुल आसान तरीके से बन गया है हमारा dahi tadka या Bagara dahi. आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइए ताकि हमारे नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thanks for watching Ruksar's kitchen.